नेपाल के सब्तरी में आलेमी तबलिगी इज्तिमा समाप्त दुनिया भर से पहुंचे लाखोश दालू दालू ने शिरकत गौड बर्गेनिया बॉर्डर से तक्रीबं 150 किलो मिटर के फासले पर जाजर के मुकाम पर इस्तिमा हुआ सब्तरी के बोध बरसाने नगरपाली का अंतरगत घटगा नदी के टट पर आयोजन हुआ तीन दिन तक लगातार धारमिक तक्रीरें हुई, सत्रब फरवड़ी को इस्तिमा समाब्ध हुआ दिल्ली से आये हजरत के दौरा दौरा होकर इस्तिमा संपन उआ इस्तिमा का आयोजन नेपाल के गरामीनों के दौरा किया गया है आयोजक मुहम्मत इबराहीम ने कहा कि शद्धालू रविवार तक पहुँचे आयोजों की माने तो इस्तिमा के अंतिम दिन सामुहिक दुआ के अफसर पर शद्धालू का आकड़ा और भी बढ़ा भारी भीड को देखते हुए नैपाल सरकार ने भारत की ग्रिह विभाग को पत्र लिकर सिमा पर आवाजाही रोकने की मांग की थी हाला कि एक दिन के बाद फिर आवाजाही की इजाज़त मिल गई पांच किलो मीटर लंबा वो तीन किलो मीटर चोड़ाई में इज्दिमागाह बना है लगबग 20 किलो मीटर में लोगों के लिए रहने खाने वो पार्किंग की वेवस्था की गई थी नैपाल सरकार ने कारिकरम में 50,000 लोगों को शामिल होने की अनुमती दी थी लेकिन कारिकरम शुरू होने से एक दिन पहले ही वहाँ एक लाग से अधिक लोग पहुँच गए इस कारण नैपाल परशासन दुवारा वहां सुरक्षा पढ़ा दी गई दंगा निरोधी दस्ता की भी परतिनुक्ती की गई जबकि सीमा पर अतिरिक्त पुलिस बल को रखा गया था भारत से नैपाल बॉर्डर पार करने के लिए लोगों का ताता लगा रहा कर दो लोगों का ताता है कर दो लोगों का ताता है कर दो कर दो लोगों का ताता है टो झाल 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 झाल